दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं वसीम रिजवी के बारे में जो पूरी तरह से दिमागी बवासीर का सिकार हो चुका है मेरे इस प्रशन आप से यह आप खुद कह रहे हैं कि आपने इसलाम छोड़ा नहीं आपको इसलाम से निकाल दिया गया मतलब एक तरीके से जो आप बता रहे हैं उसके साब से धक्के मारके निकाल दिया गया तो लोग यह क्यों मानें कि आपने हिंदू धर्म को अपनाया है आपने तो इसलाम छोड़ा नहीं आपको किसी ने धक्के मारके निकाल दिया तो आपको जो जगह मिली आप वहां आ गयें आप हिंदू तो हुए नहीं आप तो मजबूरी में इंदू बनें इसका मतलब यह भगवान क्या जिलुम है देखे क्या इसलाम को आप धर्म समझते हैं हम तो एक आतंकी गुट का पार्ट है अब तो सब बोल दे भो सड़ी के उस गुट ने हमको बाहर कर दिया क्योंकि हमने उस आतंकी गुट की असलियत अरे आतंकी गुट में आप थे ना आपने तो नहीं छोड़ा ना आतंकी गुट नहीं छोड़ा आपको धक्के मारकर निकाला गया उस आतंकी गुट से कजब बेज़ती है तो बैटे काम कर सर्सों का ते लगा के उल्टा लेड़ जा अगर यह दर्म इतना अच्छा है और अगर आपको यह पसंद था और आपको लगता है इसलाम में आतंगवादियों का गुट है धर्म नहीं है तो आप उसको छोड़ कर आए होते हैं आप तो आज भी कह रहे हैं कि मैंने छोड़ा नहीं मुझे निकाल दिया इसलिए मैं यहा लाओ राम मंदिर से मेरी लड़ाई शुरू हुई थी आज मैंने अगर सनातन धर्म को खुबूल कर लिया रीती रवाद के साथ में तो मैंने दिल से किया ने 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 यहां कुछ तोकड़ पड़े हैं यह कैसे माने आपको इंदु धर्म दिल से स्वीकार कर लिया कल को आप दिखेंगे आप कहेंगे मैं इसको चोड़कर अपकर अपना रहा हूं यही सबसे अच्छा दर्म है कैसे माने आपको इंदु धर्म में आप आप रहेंगे यहां पर क्या हुआ वा वाट्स एपनिंग नंगा करके नहला रहा अरे बोलना बुढ़े हैं बोल्टी की बंद हो आपकी उम्र क्या है आज की तारीक मेरे उम्र लगभग पचास की आसपास है पचास साल है अरे बुढ़ा हो गया जवानी के अकल लेगे ले बाबा उठा ले यहरे को नहीं रे इन दोनों को उठा ले